अजर हम बना रहे है फ्रेंच टोस्ट इसके अंदर अंडा दूद शकर और सिनिमन पाउडर है और इसके अंदर में ब्रेड दाला है और यहां रखा है पैन पैन हो रहा है गरम हमें इसको अच्छे से बिष्क निण करेंगे तो अच्छे से की पूरा इसको सोग मिक्षर दूद और अंडे का है अच्छे से अब चाहे तो इसके ऊपर 200 कड़ी सकते हैं कि पाव है ना तूटता नहीं है ताइम लगते है उसको तूटने के लिए अद्दर टाइम बटर लेना है तोटर थोड़ा शाँ इसमें दाब ले थोड़ा गैस कम करेंगे पान बहुत होट हो गया अब यह जो प्रेड है जब तूटेगा तूटने में लग जाएगा इसको धीरे से इसके दाल देखो मैंने गैस अद्दम स्लो रखाया और यह थोड़ा सा मिक्शर हम लेंगे है इसके उप्रेड दालेंगे कि फिर हम बोलता है ना कि ब्रेड जादा फिर ब्रेडी ब्रेडी ना लगे जब हम खाते है ना तो जादा ब्रेड ब्रेड लगता है यह करने से ना इदम सॉफ्ट बनेगा और अच्छा बनेगा तो यह अभी इसको ऐसी रखे थोड़े टाइम के लिए तब तक अच्छे से ब्राउन ना हो जागा अब जैसे देख रहे हैं उपब दाला था थोड़ा और इसका बैटर वो पूरा सोक लिया है तब अभी इतना नहीं है अब धीरे धीरे इसको थोड़ा हिलाओ थोड़ा पका नहीं है थोड़ा लग रहा है यह भी तब पका नहीं है जब तक वो पक जाए तब तक हम अपनी दुसरी ब्रेड डाल देंगे यह पैटर ने यह ब्रेड भी उसको सोक ले कि इसको पूरी तरह के से इसके उपड़ा दालो अच्छे से मिलाओ सब कुछ में में फिंग यह है ना कि दूद अंडा और शक्कर का जो यह बैटर बनाया ना मैंने वह अच्छे से आप मिलाना उसको और आप नहीं मिलाओगे ना तो पूरा शक्कर ने से नीचे रह जाएगा इसे वह कड़कड हो जाएगा तो यह टेस्ट अच्छा नहीं आएगा यह फॉर्मिला आप करना और मुझे लगता नहीं है कई गुना बेटर है आप जो भास से चोकलेट से आप कुछ भी खाते हो उससे बेटर है मुनलब लो कोस्ट फटाक से बन जाता है और थोड़े तरीट से हेल्दी भी है भले इसकेने शुगर है शुगर खाते हैं कोई नो कोई बेमें आपको इसको हैली बनाने आप स्टीविया को हनी डाल सकते हो सकते हो इसके मैश्टव बनाना भी दाल सकते हो शुगर को अल्टो निटिव पस जैसे आपको ठीक लगें और जिस्ट इन जोइँ पन्टा दीया है अब देख रहे हूं कैसे ब्र मुझे इतना बटर पसंद नहीं है, मैं सही बोलू ने इस पर मुझे कि एक बटर है उसके एक सॉल्टीनेस होती है, जो भी ब्रैंड या मुलगा, उसके थोड़ा सॉल्ट रहता है, आप ट्राय करना, बटर के नेसे सॉल्ट रहता है तो फिर ये थोड़ा शूगरी से जादा पकाने के जब रहती है, ये अंडा और अंडा को इतना टाइम नहीं लगता, बस थोड़ा दिर इसको पकाओ, और मस्ता मिल बाट के खाओ, ये मेरा फ्रेंच टोस्ट रेडी है, सॉफ के लिए, ऐसे हम बाखी भी मनाएंगे,